masala khichdi बनाने के लिए एक कुकर में तीन चम्मच desi ghee डाल लेंगे। घी के गर्म होते एक टुकड़ा दालचीनी का, एक लौंग, चार पांच काली मिर्च और एक चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डालेंगे, भून लेंगे। अब एक इंच अदरक को ग्रेट करके लिया है, दो हरी मिर्च और एक छोटा प्याज डालकर इसे हम हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक भून लिया है। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक टमाटर डाल लेंगे। इसे मसाले प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे और एक चम्मच करीब पानी डालेंगे तो जिससे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इसमें सब्जियां डालेंगे तो एक गाजर, एक फूल गोभी, एक कप हरी मटर और दो आलू को काट के छील के ले लिया है। तो सारी सब्जियां इसमें डाल लेंगे। सब्जियां आप अपने पसंद की ले सकते हैं। अच्छे से सब्जियों को मसाले के साथ मिक्स करेंगे और अब एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालकर भी सब्जियों को मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट हम पका लेंगे। तो सब्जी हमारी पक चुकी है। अब खिचड़ी डालेंगे। तो एक कप चावल और आधा कप मूंग दाल को मैंने भिगो दिया था दस से पंद्रह मिनट। तो भिगो कर अब इसमें डाल लेते हैं, मिक्स करेंगे खिचड़ी के साथ। अब इसमें डालेंगे हम पानी। तो छः से सात ग्लास पानी इसमें काफ़ी रहे, रहेगा क्योंकि इसमें थोड़ी पतली खिचड़ी अच्छी लगती है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, नमक चेक कर लेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला डालकर मिक्स कर लेंगे। कुकर का ढक्कन लगा देते हैं। एक सीटी तेज़ गैस पर लगाएंगे, पाँच मिनट कम पे पकाएंगे। तो खिचड़ी बनके हमारी तैयार है। कुकर को खोल के चेक कर लेते हैं तो बहुत ही बढ़िया खिचड़ी हमारी बनके तैयार हुई है। गर्मा गर्म सर्व करेंगे। Thank you for watching my video.